नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत है हमारी यूट्यूब चैनल पर तो दोस्तों आज हम बात करेंगे 69000 सिच्चक बरती लेटेश्ट अपडेट जी आँ दोस्तों आज आखरी कोर्ट में आज क्या हुआ और दोस्तों कब तक आपका केस फाइनल हो सकता है उसको लेकर दोस्तों चली देखते हैं सबसे पहले दोस्तों बात करेंगे 69000 केस की आज की सुनवाई इस्थगीत हो चुकी है टीम रिजवान अंसार एक तरफ से दोस्तों यह अपडेट मिली और उससे पहले दोस्तों आज आपको हमने अपडेट करके बता दिया था क्या की राज क्या सकती है जी यहां दोस्तों डेट में किसी प्रकार का बदलाव भी आ सकता है कि जब तक आपका ओफीशल आटर जारी नहीं होगा मतला ओर नहीं आएगा आज का तो दोस्तों उसमें जो डेट आएक उससे वहाँ पर आपको confirmation मिलेगा कि आखिर अब आपकी अगली सुनवाई कब होगी तो फिलाल दोस्तों यही है कि आज कि आपकी कोड की जो पूरी सुनवाई थी वो इस्थगीत हुई और आज आपका केस बिल्कुल भी सुना नहीं गया तो मतलब दोस्तों यार इतने लंबे समय से जो छात्री इंतजार कर रहे हैं इस केस की सुनवाई की अपडे मतलब दोस्तों यह आपको लंबा समय इंतजार करना पड़ेगा कि ऐसा तो यह नहीं दोस्तों की कल की डेट आपको मिल गई है तो एक लंबा समय तक दोस्तों आपको इंतजार करना पड़ेगा तूकि दोस्तों देखिए आज भी आपका मंगलवार था ठीक है न दोस्तों मतलब माईने में भी काफी दिन थे, जब दोस्तों आपके सुनवाई हो सकती थी, लेकिन फिलाल अब आपके दोस्तों सुनवाई जो होगी वो बुद्धवार को होगी, तो बुद्धवार दोस्तो पांच तारीकों पड़ेगा तो एक लंबी दोस्तो wait and watch आपको करना पड़ेगा मतलब लंबे समय तक इंतिजार आपको करना पड़ेगा कि अगले सुरुआई के लिए तो चलिए दोस्तो देखते हैं आज आज आकर खास बात ही क्या है कि आज और अप सरकार क्या फैतला ले सकती है आपकी 69 जास इच्चक बरती में दोस्तों और क्या क्या हो सकता है देखिए सबसे पहले दोस्तों कुछ बात हैं आपको यहाँ पर clear करना चाहेंगे जो चात्रे काफी लंबने समय से इंतजार कर रहे है तो आपकी जो एक vacancy पेपर 2 के लिए दोस्तों coming आरे जूनियर के लिए उसके लिए आपको देखिए prepare करना शुरू कर देना चाहिए सुपर टेट की proper तरीखे सब परिच्छा होगी और उसमें दोस्तों यूपीटेट या सीटेट का किसी भी प्रकार से नंबर नहीं जोड़ा जाएगा मतलब 1 by 4 की मार्किंग वहाँ पर नहीं होने वाली ठीक है ना तो जब ये सब दोस्तों conditions वहाँ अपलाई हो रहे तो मतलब आपको साब समझ मैरा कि जैसे 69,000 सिच्चक भरती होई थी वैसे ही दोस्तों आपकी वह सिच्चक भरती होगी और आपका दोस्तों वहाँ पर सिच्चा मित्रों को किसी भी प्रकार का पची संकत दोस्तों जो वेटेज मिलता है वहाँ पर आपको देखने को नहीं मिलेगा मतलब जो भी दोस्तो पेपर होगा कमपटीशन अच्छा होगा जो छात्र जाता नम्मल लाएंगे वो बच्चे नौकरी पाजाएंगे तो आपके लिए दोस्तों कहाँ पर एक मौका बन सकता है अखिर हमें नौकरी आगे चल कर कैसे मिलेगी 59000 दोस्तों आपका एक बैकप हो सकता है लेकिन जो नई वेकेंसि आने वाली न्यू वेकेंसि उस फेर नarta ही कि दोस जैसे यह उस पर भी दोस्तों आपको हाथ पैर मारना है कि कैसे ना कैसे क्लीं वह आपन नौकरी मिल जाए अभी देखे आपको एक बात और आज की सुनवाई के बाद इस पर फश्ट हो रहा होगा कि अभी ये केस का दोस्तों कोई और छोड़ने दिकाई दे रहा है मतलब दोस्तों आथा नहीं कहा जा सकता कि अब दोस्तों ये सुनवाई बिल्कुल अंत अच्छे पता होगा है कि आपको यहां पर इतना जाता समय देना आई है तो दोस्तों आप इसके साथ एक प्रैलल तैयारी कर सकते हैं सीटेट के लिए आवे देन आपके सुरूँ हो चुके हैं लेकिन सीटेट तो पास करके आपको कुछ फैदा होने वाला है नहीं लेकिन हां अगर केविस की कोई जॉब आती दोस्तों तो आपके सीटेट की वैट इमांड्स हो जाएगी कि अगर सीटेट होंगे तब दोस्त सब इस वीडियो दिसकास करेंगे कि अब 19 या क्या होना चाहिए और किन्ष हात्रों का इंतजार करना चाहिए देखें दोस्तों अगर आपके 70 से अधी गुडाइंक बन रहे हैं, सिम्पल सी बात दोस्तों आपको एक चीह समझना है, अगर आपके आज की डेट में 70 से प्लस गुडाइंक बन रहे हैं, तो दोस्तों आप 59 जा सिच्छाक बढ़ती में एक तरह से अपने आपको सुरच्च जनरल कटेगरी से आते हैं, अगर आपके 270 माइनस गुडाइंक हैं, तो आपके लिए 200 मुश्किलात हो सकती हैं, अगर आपको आरची तवर्गों के लिए तो सही है सब कुछ, अब देखें दोस्तों जो चातर जनरल से आते हैं, उनको क्या करना चाहिए, अभी अगली जो वैकेंसी आएगी, वहाँ पर दोस्तों आपका एक कोटा चलने वाले, आपके लिए भी एक अच्छी ख़बर हो सकती, EWS, economy weaker section, तो दोस्तों आप वहाँ पर अपना फैदा उठा सकते हैं, जी हाँ दोस्तों अभी तक आप लोग को आरचड नहीं मिलता था, लेकिन अब आने वाले समय में आपको आरचड देखने को मिलेगा, जो चातर थोड़े से गरीब होंगे, तो उनको भाई मौका मिलेगा, जनरल के टेग्री से भी दोस्तों आपको मौका दिया जाएगा, तो मतलब अभी तक दोस्तों जैसे आपको पता, 69 सिच्छागवर्थी में 97 को लेकर क लेकर काफी बच्य काफी परिसान है, जनरल के चातरों का दोस्तों कह बीच में नमर आ रहे हैं मतलब 90 भी आ रहा है 91, 92, 93, 94, 95 और 96 नमर भी दोस्तों के बन रहे हैं तो आपको पता कि अगर 96 नमर अगर आप जनरल के टेगरी से लाते हैं जब दोस्तों आपके नमर ठीक ठाक हो तो यह बार दोस्तों आप समझ रहे होंगे तो दोस्तों आज की फिला जो केस की सुनवाई थी देख्या आज आपने जैसा देखा कि आपके दोस्तों क्या किस्मत कई है या जो भी कई दोस्तों ऐसा बहुत दुबार हो चुका है कि मतलब दोस्तों कोई ने कोई प्रॉब्लम्स हमेशा 69 जास इचक भरती को लेकर ही रहती हैं और भी दोस्तों जो cases होते हैं वो तो चलते आ रहे हैं लेकिन 69 जास इचक भरती का case जिसमें दोस्तों 4 लाग सदिक छात्रे involved हैं वो case दोस्तों सोचे कितना slow चल रहा हैं अगर आप सोचे दोस्तों कि अगर आपने अकेले case कर रखा होगा कोई normal cases होता है तो दोस्तों इसकी बात अलग होती है लेकिन जब 4 लाग सदिक छात्रों का carrier दोस्तों इस सिचक भरती पर depends करता है तो भी दोस्तों इस सिचक भरती इतनी slow गती से आगे बढ़ रहे है एक आश्यर वाली बात भी होती क्यार कि इतनी बड़ी सिचक भरती बिल्कुल दोस्तों कच्छबों की चालते चलती ही नजर आ रही है अब दोस्तों देखने वाला मतलब बात होगी आने वाले समय में कि क्या होगा दोस्तों सिचक भरती का सरकार क्या फैतला लेगी देखिए यहां पर सरकार के पाथ दोस्तों काफी powers हैं अगर सरकार दोस्तों चार्ज एक नहीं हम इस vacancy को complete करना है और region दोस्तों तरक यह दिया जा सकता है कि अब आने वाले ने सात्र में जिया दोस्तों आपक तो इसे दोस्तो चार्ट्रों को बहुत फैदा होने वाले हैं तो उम्हीं दोस्तों हम लोग को नौकरी तो हाथ में आ जाना चाहिए नियुक्ति पत्र अब दोस्तों लेकिन इसी चाहिए सिच्छक बरती आगे चलेगी तो अभी समय आपका लगेगा जिया दोस्तों भी दोस आपको पांच तारीक आपको स्मय सकती है तो डोस्तों जो भी अपडेट से आगे आपको अब्डेट करते रहें देखिए अब इम आपको बताते करिए मेससेजेश साथ है कि किसका पच्छे जादा मजबूत है देखिए आप लोग इस समय पच्छे को लेकर जादा परिसान मत हुए कि कि किसका पच्छ मजबूत है, किसका पच्छ कमजोर है, अभी दोस्तों आपको अपनी सिच्छक बर्ती पर कंसेंट्रेट करना है, कि ये सिच्छक बर्ती दोस्तों कम से कम है और at least final होने की ओर तो बढ़े ना, अभी दोस्तों ये सिच्छक बर्ती आगे बढ़ ही नेरी जैसे तो दोस्तों कुछ वैसी आपकी 69 जास इच्छक बढ़ती एक देकर रूख चुकी है अब दोस्तों जैसे आगए यह बढ़ती है हम आपको अपडेट करके बताते रहेंगे कि आकर किसका पच्छ मजबूत हो रहा है और किस पच्छे से कुछ गलती है और जिसमें दोस्तों आ करके यह बता दीजेगा कि आज फिलाल केस में कुछ भी सुनवाई नहीं हुई है और दोस्तों अगर कोई सुनवाई होती तो दोस्तों हम आपको अपडेट करके बताते कोल की मतलब कोड की पलपल की अपडेट क्या आख आज हाई कोड में डबल बेंच में क्या हुए तो वैसे दोस्तों आज कुछ देखने को दवह ही मिला है और उमीद करेंगे जो अगली सुनवाई होगी उसमें दोस्तों आपकी तरफ से जो एक जोरदार बहस की पूरी संभावना बन सकती है आज भी दोस्तों आपके पास परयापत समय था दो पहर दो बचकर पंदरा मिट स दोस्तों आपका जो केस अगर आपके सुनवाई होती तो एक बड़ी भास हो सकती थी लेकिन किसमत की दोस्तों बात होती कि आपका दोस्तों जब भी केस आता है जजस आपको कोई नब कोई प्रॉब्लम से या दोस्तों उस दिन उपस्तित नहीं हो पाते जजस आप कुछ आपको देखे सोड़ा समय लगेगा और आपको इस समय पेपर टू आली है जूनियर की जो वेकंसी आ रही है अब उस पर आपको दोस्तों अभी से लग जाना है क्योंकि दोस्तों नए चात्र काफी दिन तुसके लिए तैयार ही में लग रहे हैं तो नए चात्र से आपका क कमपर्टिशन होने वाला है आप एक बार सुपर्टेट पास कर चुके तो आपके पास एक अच्छा खासा एक्स्पीरियंस भी है तो आप अपने एक्स्पीरियंस का दोस्तों फायदा उठा सकते हैं जिससे कि दोस्तों आप आशानी से नौकरी प्राप्त कर पाएंगे तो